गुड मॉर्निंग दोस्तों, मैं नवीन आपको मेरे यूट्यूब चैनल पे स्वागत करता हूँ। तो दोस्तों अभी सुबह के नौ बज गए हैं, नौ या पौने नौ बज गए हैं और आप देख सकते हैं जैसे कि मैं आपको आज दिखाना चाहता हूँ मेरे gerenium के प्लांट के बारे में। और अभी summer तो शुरू होने वाली है तो इसके केयर और सीड कलेक्शन भी बताऊँगा आज मैं दोस्तों। तो पहले तो वीडियो बनाना चाहता हूँ दोस्त, चाहता था दोस्तों, लेकिन थोड़ा कुछ रीज़न की वजह से लेट हो गया, तो कोई नहीं, अभी दिखा दिखा देता हूँ आपको। तो gerenium एक ऐसा प्लांट है दोस्तों जिसका फूल तो खूबसूरत होता ही है, लेकिन इसका लीव्स भी देख सकते हैं कितना ज़्यादा खूबसूरत होता है। और आप लीव्स से ही पता लगा सकते हैं कौन सा कलर खिलने वाला है, अगर आपको थोड़ा एक्सपीरियंस हो तो, क्योंकि देख सकते हैं ये थोड़ा लाइट कलर में है जो जिसमें रेड कलर का आया हुआ है, और ये थोड़ा डार्क कलर में है जिसमें पिंक कलर आया हुआ है। इसके और भी कलर्स होते हैं, वाइट कलर होता है, लेकिन मेरे पास तो अभी दो कलर ही हैं। और दोस्तों जैसे अभी तो summer आ गया है तो इसको कुछ स्पेसिफिक केयर की ज़रूरत होती है। जैसे कि पहले तो आपको इसको धूप में ना रख के सेड सेड एरिया में रखना होता है जहाँ पे छाँव थोड़ा होता हो, और मॉर्निंग में थोड़ा धूप आती हो, बस दिन भर धूप आनी नहीं चाहिए। और रेगुलर वाटरिंग करना होता है। जैसे दोस्तों मैं उड़ीसा संबलपुर से हूँ तो यहाँ पे धूप बहुत होती है summer में, तो इसको मुझे बहुत स्पेसिफिक केयर, जैसे कि छाँव एरिया, जैसे देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे मेरा छाँव आता है इस एरिया में, लेकिन यहाँ पे देख सकते हैं इस वाली एरिया में बहुत धूप आती है, तो मैं सारा जो गमला है उधर है सबको इधर शिफ्ट कर लेता हूँ, जैसे कि जहाँ पे छाँव होता है। और दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं ये बहुत एक हार्डी प्लांट होता है। तो दोस्तों मैं क्या करता हूँ ना, अभी अभी तो इसमें कलियाँ आई हुई हैं, देख सकते हैं, तो इसको अभी नहीं कट करूँगा। जब भी मुझे और 10-15 दिन के बाद जब ये फ्लावरिंग हो जाएगी तो इसको यहाँ से काट देते हैं दोस्तों, देख सकते हैं यहाँ से इसका जो ब्रांच है इसको काट के आप मिट्टी में लगा सकते हैं। और जब मिट्टी में लगाए ना दोस्तों, उसमें जो बालू होता है, सैंड, सैंड का क्वांटिटी ज़्यादा होना चाहिए, होता है, होना चाहिए, क्योंकि सैंड में इसका जो रूट्स अच्छे निकलते हैं। और अगर आप सीड से रखना चाहते हैं तो जैसे ये खिल चुका है तो अभी तो मेरा ये निकल उड़ गया है, या बहुत हल्का हल्का वाला ये सब सीड्स आते हैं जो कि हवा में इजीली उड़ जाते हैं, तो इसको आप रख सकते हैं यहाँ से। इसको जैसे कि अभी ये खिल जाएगा तो मैं इसको यहाँ से कट करके इसका सीड कलेक्ट कर सकता हूँ दोस्तों। आपको पता चल जाएगा जब आप, आपका फूल हो जाएगा तो आपको खुद से खुद ही पता चल जाएगा कि कैसे रखना है इसको। दोस्तों बहुत एक ब्यूटीफुल प्लांट है। और जैसे summer में बताया, इसको आप ब्रांचेस से या इसके सीड्स कलेक्ट करके रख सकते हैं। और दोस्तों <clears throat> जैसे होता है डेड हेडिंग, डेड हेडिंग जैसे कि ये खुल खिल गया है तो इसका डेड हेडिंग करना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि अनवांटेड ग्रो को नहीं रखना चाहिए। और जैसे कि ये सब पीले पत्ते हैं, देख सकते हैं, इन सबको बीच बीच में निकालना होता है, जिससे कि प्लांट अच्छा भी दिखता है और इसका जो ग्रोथ होता है वो रेगुलर तरह से होता है। और दोस्तों इसका कुछ फर्टिलाइज़र तो ऐसे मैं कुछ डालता हूँ नहीं वैसे, तो आप रेगुलर खाद और थोड़ा वाटरिंग प्रॉपर कीजिए, रेगुलर कीजिए, तो ये आपका नेक्स्ट सीज़न भी चल जाएगा। मैं तो ये नेक्स्ट सीज़न पे रखा हुआ था, इस बार प्लांट ख़रीदा है नहीं, अगर कोई दूसरा कलर मिलेगा मेरे को तो मैं ले आऊँगा। दोस्तों ये था आज का information gerenium के बारे में। और दोस्तों अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया तो लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलें।
और दोस्तों फिर मैं आऊँगा और एक नया वीडियो के साथ। तब तक दोस्तों keep smiling and keep gardening.